तो क्या हाल है मेरे भाइयों के? सब बढ़िया है ना? गाइस कुछ टाइम से आप नोटिस कर रहे होगे कोई भी ब्रांड अपना नया स्मार्टफोन एज सच लॉन्च नहीं कर रहा है जिसमें कुछ खास बढ़िया स्पेक्स हो। तो अगर आप कोई नया स्मार्टफोन प्लान कर रहे हो तो नए स्मार्टफोन्स लॉन्च होंगे, जैन से स्टार्ट हो जाएंगे और फेब में ट्रस्ट मी ऑलमोस्ट सभी ब्रांड्स अपने नए फोन्स लॉन्च करने वाले हैं। ईयर एंड में अगर आप कोई प्लान कर रहे हो फोन परचेस करने का, अगर आपको उतना वेट नहीं करना जैन या फेब तक, तो आपके कुछ कमेंट्स आ रहे थे मेरी लास्ट वीडियो पे और मैंने सोचा क्यू एंड ए वीडियो कर लेते हैं, because मैंने इंस्टाग्राम से भी कुछ सवाल आपके पिक करे हैं। आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहां पे अपना सवाल पूछ भी सकते हो। तो उन सवालों के बेसिकली जवाब देने वाला हूं। लेकिन अगर देखो कई बार सेल नहीं होती और तब भी आपको कम प्राइस पे अच्छा फोन चाहिए होता है ना, तो मैं ऐसे में सजेस्ट करता हूं कि कुछ फोन्स ऐसे हैं जिन्हें आप सेकेंड हैंड भी परचेस करके अपने पैसे सेव कर सकते हो। तो आता हूं एक एक करके कमेंट पे, because उससे रिलेटेड भी आपके ना, अ, कमेंट्स आ रहे थे। अ, पहला सवाल जो मैंने पिक करा है, नटोरियस डॉग ने पूछा है कि अब फ्लिपकार्ट पे कौन सी सेल आएगी। तो मैंने आपको बताया था कुछ टाइम पहले कि फ्लिपकार्ट पे ईयर एंड में आपको क्रिसमस के आसपास सेल देखने को मिलेगी, जिसमें कुछ स्मार्टफोन्स पे आपको अच्छा डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा, तो आप क्रिसमस तक वेट कर लो। मिनी पीके पूछ रहे हैं, Kunal bro will there be big offers for Black Friday sale in Flipkart? तो Black Friday sale as such कोई अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे हमें देखने को नहीं मिली, जबकि हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ट्वेंटी फोर्थ नवंबर से एक सेल स्टार्ट हो जाएगी। सैमसंग शॉप ऐप पे सेल स्टार्ट हो रही है, जहां पे आपको सैमसंग के कुछ स्मार्ट टीवी हैं, क्यू एल ई डी टीवीज हैं, रेफ्रिजरेटर हैं और कुछ स्मार्टफोन्स हैं जिन पे, अ, थोड़ा बहुत डिस्काउंट और ऑफर्स मिल रहे हैं। तो एक बार आप चेक कर लेना अगर आपको उनमें से कुछ पसंद आता है तो। अ, लेकिन एज सच कोई फ्लिपकार्ट अमेजोन पे सेल जो है वो मैं, अ, क्रिसमस पे ही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, उसके पहले कोई सेल मुझे नहीं लगता कि आएगी। दीप ज्योति पूछ रहे हैं, I am getting अच्छा Pixel six A at twenty seven thousand, is it a good deal? Yes Deep, अच्छी डील है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज में तो डेफिनेटली पिक्सल सिक्स ए आप परचेस कर सकते हो। अगर आप कोई बहुत ज़्यादा गेमिंग नहीं करते हो या आउटडोर में बहुत ज़्यादा वीडियोस रिकॉर्ड नहीं करते हो तो पिक्सल सिक्स ए एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। हीटिंग इश्यूज थोड़े बहुत मैंने इसमें नोटिस करे हैं कि मैं कह सकता हूं कि ये थोड़ा फ़ोन हीट हो जाता है आउटडोर में जब ज़्यादा यूज़ करोगे या फिर अगर आप गेमिंग करोगे तो। नॉर्मल यूजेज है तो ऐसा सच आपको दिक्कत आनी नहीं चाहिए। आकाश सलूजा ने पूछा है, भैया अंडर फिफ्टीन थाउजेंड मुझे कोई अच्छा फ़ोन बता दो, कैमरा अच्छा हो, गेम चल जाए, फोटो एडिटिंग वगैरह करनी है इनको। पंद्रह, अच्छा सैमसंग एफ ट्वेंटी थ्री आप कंसिडर कर सकते हो। सैमसंग शॉप ऐप पे ऑफर देखने को मिल जाएगा आपको ट्वेंटी फोर्थ नवंबर को, उनकी Black Friday sale है। ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड इजीली मिल जाना चाहिए, शायद ग्यारह पाँच सौ का भी मिल जाएगा कैशबैक और सारे ऑफर्स के बाद। इसमें स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी है और ये प्रोसेसर डिसेंट परफॉर्म करता है स्पेशली वन you आई के साथ, तो फोटो एडिटिंग हो जाएगी। और जो कैमरा क्वालिटी है वो एक यही ऐसा फोन है पंद्रह हजार के अंडर जिसकी मेरे को थोड़ी ठीक लगती है। Front camera rear camera day light में अच्छा परफॉर्म करता है, जबकि फ्रंट कैमरा सिर्फ एट मेगापिक्सल का है, लेकिन इमेज क्वालिटी अच्छी है। लो लाइट में बड़ा एवरेज सा कैमरा है और लो लाइट में आपको पंद्रह हजार के अंडर अच्छा कैमरा फोन नहीं मिलेगा।
प्रोसेसर ढंग का होने की वजह से फोटो एडिटिंग इसमें हो जाएगी और आप गेमिंग भी कर सकते हो। टीएफटी डिस्प्ले है तो डिस्प्ले थोड़ी सी एवरेज ही है इसकी, कुछ खास नहीं है पर ठीक है, ग्यारह बारह हज़ार में अच्छा फ़ोन है। कुछ टाइम पहले एक वीडियो अपलोड करी थी, उस पर बेसिकली ये कमेंट आया कि क्या अब ये फ़ोन फ्लिपकार्ट पर अठारह हज़ार का मिल रहा है तो लेना ठीक होगा या नहीं, और भाई पूछ रहे हैं Oppo F19 Pro Plus के बारे में, जो एमोलेड डिस्प्ले और डायमेंसिटी 800U chipset के साथ ये फ़ोन आता है, 5G phone है। अठारह हज़ार में मैं ये नहीं कहूँगा ये फ़ोन बहुत बेकार है या बहुत बढ़िया है, ठीक ठाक सा फ़ोन है, लेकिन जब बेटर ऑप्शन अवेलेबल है तो उस पर पैसे स्पेंड करो ना। मैं बात करूँ मोटो G82, ये फ़ोन ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड है, six G B RAM, one twenty eight G B storage के साथ। इस पर आपको कुछ कैशबैक भी मिलेगा और एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड या इवन नाइनटीन थाउजेंड रुपीज़ में भी Moto G eighty two Snapdragon six ninety five के साथ हाई रिफ्रेश रेट के साथ एमोलेड डिस्प्ले है इसमें, ये एक काफ़ी बेटर ऑप्शन है और जो इसमें आपको यूजर इंटरफेस मिलता है वो बहुत बेटर और बहुत स्टेबल है। तो आप मोटो जी एटी टू परचेस करो मेरे अकॉर्डिंग, बाकी पैसे आपके जैसा आपका दिल करे आप उस पर जा सकते हो। राहुल भाई पूछ रहे हैं, अच्छा पूछ नहीं रहे हैं, ये बेसिकली बता रहे हैं iQOO nine S E twenty four thousand rupees में बेसिकली इनको मिल रहा था, इन्होंने स्किप कर दिया है because of panda glass और एवरेज Camera. iQOO nine S E का Camera प्राइस के हिसाब से मुझे एवरेज नहीं लगता because लो लाइट में उसका Camera काफी अच्छा परफॉर्म करता है और ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज में I guess आपको एक्सचेंज ऑफर के बाद मिल रहा होगा। एंड ट्रस्ट मी चौबीस पच्चीस हजार रुपए में ये फोन मुझे अच्छा लगता है। Camera फोन चौबीस पच्चीस हजार रुपए में ज्यादा अच्छे आते ही नहीं है। iQOO nine S E का Camera आपको इस प्राइस के हिसाब से अच्छा परफॉर्म करता है यार। मतलब सैमसंग ए थर्टी थ्री चौबीस पच्चीस हजार का मिलेगा, उसका camera front camera rear camera no doubt काफी अच्छा है, लेकिन डे लाइट में, लो लाइट में अगर देखें तो iQOO nine S E better perform करता है। तो ले लेना चाहिए यार मेरे हिसाब से, अगर अभी भी डील है तो परचेस कर लेना इसको। कुमार लिन, अच्छा ये सवाल जो भाई ने पूछा है ना, ये कुछ टाइम से मुझे आप में से काफी सारे भाई पूछ रहे हैं, इन्हें थर्टी थाउजेंड के अंडर एक फोन परचेस करना है, कौन सा परचेस करना चाहिए ये पूछ रहे हैं, और इन्हें सेकेंड हैंड फोन परचेस करना है। अब मैं आपको एक चीज बता देता हूं, अगर आप कोई सेकेंड हैंड फोन परचेस करने का प्लान कर रहे हो और आपको ज्यादा नॉलेज नहीं है कि सेकेंड हैंड फोन परचेस करते टाइम किन पॉइंट्स का ध्यान रखना होता है जो चेक करने होते हैं, तो ऐसे में हमेशा ट्राई करना एक ऐसा फोन परचेस करना जो फोन IP67 या IP68 dust और वाटर रेसिस्टेंट की रेटिंग के साथ आता है। अब ऐसे में जो ऑप्शन है मैं आपको बताता हूं, सैमसंग S21 FE जो फिलहाल ऑफर्स में और सेल में फोर्टी थाउजेंड रुपीज के राउंड आपको मिलना है। इवन जो Black Friday sale आने वाली है उसमें भी 42, 43 या मतलब ऑफलाइन में कहीं ना कहीं 40 का आपको मिल जाएगा। अगर आप ये फोन सेकेंड हैंड देखो तो ये आपको 28 से थर्टी थाउजेंड रुपीज में एक से दो महीने पुराना इजीली मिल रहा है। मैंने खुद मतलब देख रहा था तो OLX पे अवेलेबल है। इवन इसी के साथ साथ IP68 dust and water resistant की रेटिंग S21 FE हो गया, iPhone 12 mini और Google Pixel 6a में भी मिल जाएगी। अब मैं इतना ज्यादा IP68 rating की इसलिए बात कर रहा हूं, जब आप कोई सेकंड हैंड फोन परचेस कर रहे हो तो एक डाउट रहता है मन में कि यार इस फोन पे थोड़ा सा भी गलती से भी अगर पानी गिर गया होगा तो ये फ़ोन आगे जाके ख़राब हो सकता है। इन फ़ोन्स में पानी गिरे या ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम हो, थोड़ा बहुत बारिश का पानी भी गिर जाए, तो इन फ़ोन्स में ना कोई दिक्कत नहीं आती और ऐसे में बहुत ईजी रहता है इन फ़ोन्स को परचेस करना और काफ़ी सेफ रहता है, because motherboard में कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको फ्यूचर में। कई बार लोग क्या करते हैं कि फ़ोन पे हल्का फुल्का थोड़ा बहुत पानी गिरा एंड सिम में नेटवर्क आने बंद हो गए कि बार बार एयरप्लेन मोड पे डाल रहे हो, या फिर आप कह लो कि बार बार फ़ोन रीस्टार्ट हो रहा है, तो आपने सेकेंड हैंड परचेस कर रहे हो, थोड़ा बहुत चेक करा और फ़ोन परचेस कर लिया, घर आओगे बाद में आप देखोगे इसमें तो ये दिक्कत है वो दिक्कत है। लेकिन IP68 rating वाले फ़ोन अगर आप परचेस करोगे तो वो ज़्यादा सेफ रहेगा अगर आपको नॉलेज नहीं है तो। अदरवाइज थर्टी थाउजेंड के अंदर जैसे कि कुमार लेन ने पूछा था, तो पिक्सल 6a, iPhone 12 mini और सैमसंग S21 FE, ये तीनों मेरे अकॉर्डिंग बेस्ट ऑप्शंस हैं। आपको इनमें से जो सही प्राइस पे मिल जाए वो आप परचेस कर सकते हो। पिक्सल 6a अगर 22 या फिर 23,000 रुपीस का मिल रहा हो तभी परचेस करना, अदरवाइज S21 FE तो इजीली मिल जाएगा 28 से 30 में। आईफोन 12 मिनी 25,000 के अराउंड मिले तो वो भी अच्छा ऑप्शन है। बैटरी हेल्थ 88% से ज़्यादा होनी चाहिए, वो देख लेना। अब कुछ टाइम पहले मुझे इंस्टाग्राम पे दीपेश त्रिपाठी का मैसेज आया था, कैसे हो दीपेश भाई, मैंने पहचान लिया आपको, चैनल नया नया स्टार्ट करा था, ज़्यादा सब्सक्राइबर्स नहीं थे तब, तब आपने मेरे से कुछ सवाल पूछे थे और शायद आप एक बार गिव अवे जीते थे। तो दीपेश भाई को Vivo X80 thirty four thousand rupees में मिल रहा है, कैसी रहेगी डील? मैंने आपको ऐसे इंस्टा पर रिप्लाई कर दिया है। आ, सवाल इसलिए पिक कर रहा हूँ because अगर आपको Vivo X80 34 से थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की रेंज में सेकेंड हैंड मिलता है तो इस फोन को बस चेक कर लेना और परचेस कर लेना। पाँच सौ हज़ार रुपये कम ज़्यादा मत देखना, क्योंकि ये phone totally value for money बन जाता है, क्योंकि बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस देता है ये डायमेंसिटी 9000 के साथ। 34 से 35 में बहुत अच्छा ऑप्शन है। कैमरा भी इस फोन का अच्छा है। फ्रंट कैमरा से मैं थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड हूँ even though, but rear camera बहुत बढ़िया है। और जो वीवो का यूजर इंटरफेस है उसके साथ थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा, वो कुछ खास नहीं है। ओवरऑल ये कुछ सवाल थे जो मैंने आपके इस वीडियो में पिक करे। उम्मीद करता हूँ भाई का कंटेंट आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then you guys have a great day.